sushant singh rajput की आखिरी फिल्म dil bechara का टाइटल ट्रैक यूट्यूब पर रिलीज हो चुका है। इस गाने को a r रहमान ने गाया है और फराह खान ने कोरियोग्राफ किया है। रहमान की आवाज पर सुशांत का डांस और मस्त मौला अंदाज उनके फैंस के लिए किसी एक्साइटेड पल से कम नहीं है। आइए देखते हैं कैसा है ये गाना। sushant singh rajput की आखिरी फिल्म dil bechara का टाइटल ट्रैक रिलीज हो गया है। हमेशा के लिए दुनिया को अलविदा कह चुके सुशांत के फैंस के लिए गाने में उनका हंसता मुस्कुराता और मस्ती भरा स्वैग देखना उनके फैंस के लिए किसी ट्रीट से कम नहीं है। ये सुशांत की जिंदगी का आखिरी गाना है जिसे उन्होंने शूट किया था। इस फिल्म का music legendary composer A R Rahman ने दिया है। dil bechara के टाइटल ट्रैक को खुद a r रहमान ने ही गाया है। गाने में सुशांत के साथ sanjana sanghi की भी झलक देखने को मिलती है। dil bechara सॉन्ग के लिरिक्स अमिताभ भट्टाचार्य ने लिखे हैं और गाने को फराह खान ने कोरियोग्राफ किया है। ये तो सब जानते ही हैं कि sushant singh rajput एक उम्दा डांसर भी थे, जिसकी झलक इस गाने में भी देखने को मिलती है। गाने में सुशांत स्टेज पर लोगों के सामने परफॉर्म कर रहे हैं। कोरियोग्राफर फराह खान ने बताया कि इस गाने की शूटिंग एक शॉट में पूरी की गई थी। साथ ही इस गाने के लिए उन्होंने कोई फीस भी नहीं ली थी। गाने को पब्लिक रिस्पांस भी काफी शानदार मिल रहा है। इससे पहले सुशांत की फिल्म dil bechara के ट्रेलर ने वर्ल्ड रिकॉर्ड भी बनाया था। इस ट्रेलर को यूट्यूब पर अट्ठानवे मिनट में एक मिलियन से भी ज्यादा लाइक मिले हैं, जिसे सोशल मीडिया पर जबरदस्त रिस्पांस मिला है और अब तक सबसे ज्यादा देखे जाने वाला ट्रेलर भी बन गया है। आपको बता दें कि mukesh chhabra द्वारा निर्देशित ये फिल्म साल 2014 में आई Hollywood film the Fault in Our Stars का रीमेक है। ये फिल्म डिजिटल प्लेटफॉर्म पर 24 जुलाई को रिलीज की जाएगी। ENTERTAINMENT LIVE की रिपोर्ट।